Uttarakhand में अब ना होगी हड़ताल, ना होगा दंगा, सब हो जाएगा चंगा। जी हाँ, सही सुने हो आप। अब अगले कुछ महीने तक Uttarakhand में कोई भी हड़ताल नहीं कर सकता है। इसलिए हम कह रहे हैं कि ना होगी हड़ताल, ना होगा दंगा, सब हो जाएगा चंगा। जब कोई भी कर्मचारी हड़ताल पर जाता है तो जनता को भारी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। जो काम कुछ मिनटों में होना था वो कई दिनों तक लटक जाता है। लेकिन अब Uttarakhand में कोई भी अधिकारी कर्मचारी अगले छह महीने तक हड़ताल पर नहीं जा सकेगा। इसके लिए धामी सरकार ने अगले छह महीनों के लिए प्रदेश में esma लागू कर दिया है। अब आपके मन में सवाल उठ रहा होगा कि आखिर esma क्या है और इसके लागू होने क्या होता है, तो आइए आपको ग्राफिक्स के जरिए समझाते हैं। क्या है esma? esma यानी आवश्यक सेवा अनुरक्षण कानून हड़ताल को रोकने के लिए लगाया जाता है। esma लागू करने से पहले इससे प्रभावित होने वाले कर्मचारियों को सूचित किया जाता है। esma अधिकतम छह महीने के लिए लगाया जा सकता है और इसके लागू होने के बाद अगर कोई कर्मचारी हड़ताल पर जाता है तो ये अवैध एवं दंडनीय माना जाता है। सरकारें क्यों लगाती हैं esma? सरकारें esma लगाने का फैसला इसलिए करती हैं क्योंकि हड़ताल की वजह से लोगों के लिए आवश्यक सेवाओं पर बुरा असर पड़ने की आशंका होती है। जबकि आवश्यक सेवा अनुरक्षण कानून यानी esma वो कानून है जो अनिवार्य सेवाओं को बनाए रखने के लिए लागू किया जाता है। इसके तहत जिस सेवा पर esma लगाया जाता है उससे संबंधित कर्मचारी हड़ताल नहीं कर सकते, अन्यथा हड़तालियों को छह महीने तक की कैद या ढाई सौ रुपए दंड अथवा दोनों ही हो सकते हैं। निष्कर्ष, प्रदेश में esma लागू करने के लिए आदेश सचिव कार्मिक शैलेश बगोली ने जारी कर दिया है। वहीं esma लागू करने को लेकर अब प्रदेश में सियासत गर्मा गई है। कांग्रेस ने इस फैसले को कर्मचारियों की आवाज दबाने वाला फैसला बता रही है। कर्मचारियों को लेकर लिए गए इस फैसले को लेकर विपक्ष ने सरकार पर जुबानी हमला भी बोला है। कांग्रेस का कहना है राज्य सरकार कर्मचारियों की मांगे नहीं मानना चाहती, यही वजह है कि कर्मचारियों को इस तरीके का फरमान सुना दिया गया ताकि वो अपनी आवाज बुलंद ना कर सके।
सरकार कर्मचारियों की आवाज़ को जो है कानून के डंडे से दबाना चाहती है। कर्मचारियों का संवैधानिक अधिकार है कि वो विरोध प्रदर्शन करें, हड़ताल करें, लेकिन सरकार उनके उस संवैधानिक अधिकार को भी छीनना चाहती है।
वहीं बीजेपी का कहना है कांग्रेस हर फैसले पर राजनीति करती है, लेकिन ये फैसला जनहित से जुड़ा है और ऐसे में राज्य सरकार मानसून सीजन में अपने कर्मचारियों से ही काम लेती है, इसलिए ये फैसला जनहित में जरूरी है।
ये किसी हड़ताल को मांग से जुड़ा हुआ विषय नहीं है। अभी जो है अपना मानसून काल आने वाला है। अनेकों मानसून काल के अंदर पर गुजरात की कल घटना हुई, आपको पता होगा कि कितने बड़े तूफान के बाद कई घरों में इस प्रकार स्थिति आ गई, लोग रहने लायक नहीं है। ऐसी स्थिति से बचना है और काम सरकार का काम लेगा तंत्र कर्मचारी है, इसलिए कर्मचारियों को ये भी समझना पड़ेगा। और कांग्रेस तो मुख्य दल है, वो भी चाहेगा शांतिपूर्ण व्यवस्था बनी रहेगी, सबके हितों की सुरक्षा हो, अब वर्षा काल में किसी को कष्ट न हो, इन सारे विषयों को लेकर कोई निर्णय होता है उस निर्णय का स्वागत करना चाहिए, न कि उस पर राजनीति ढूंढनी चाहिए।
वहीं esma कानून लागू को लेकर सरकार ने chardham yatra और आपदा सीजन का तर्क दिया है। Punjab Kesari टीवी के लिए आशीष रमोला की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।